दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में डेवलपर सेटिंग दिया हुआ है तो आप अपने मोबाइल में Fast Charging को इनेबल कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों, अगर आपका फ़ोन बहुत ही slow charge होता है, जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं, तीन से चार घंटे में आपका फ़ोन फुल चार्ज होता है, तो ऐसे में दोस्तों आप डेवलपर ऑप्शन की मदद से अपने फ़ोन में Fast Charging को इनेबल कर सकते हैं। फिर दस गुना तेजी से दोस्तों आपका फ़ोन चार्ज होगा, जो देखेगा वो चौंक जाएगा। यानी कि दोस्तों इतने कम समय में आपका फ़ोन हंड्रेड परसेंट चार्ज हो जाएगा कि आपको खुद पर विश्वास भी नहीं होगा। आपको कुछ भी एप्लीकेशन वगैरह नहीं डाउनलोड करना है, बस आपको अपने फ़ोन के डेवलपर ऑप्शन की मदद से कुछ सेटिंग को बंद करना है और कुछ सेटिंग को इनेबल करना है। इतना सा काम आपको करना है। उसके बाद आप खुद देखेंगे दोस्तों आपके फ़ोन में कैसे Fast Charging इनेबल हो जाता है। चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का फ़ोन क्यों ना हो, सभी कंपनी के फ़ोन में दोस्तों ये सभी सेटिंग मिल जाएंगे जो इस video के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो उसके लिए बस आप इस video को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस video को देखते रहो। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कैसे आप अपने मोबाइल में डेवलपर ऑप्शन की मदद से Fast Charging को इनेबल करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, सेटिंग को ओपन कर लेना है। अब सेटिंग को ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको यह जानना होगा कि आप अपने मोबाइल में कैसे डेवलपर ऑप्शन को इनेबल करेंगे, क्योंकि वो सभी मोबाइल फ़ोन में बंद होता है। तो उसे सबसे पहले आपको ऑन करना होगा। तो उसे ऑन करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, अबाउट फ़ोन के अंदर आ जाना है। अबाउट फ़ोन में आएंगे तो यहाँ पर सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन के ऊपर क्लिक करना होगा। यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा बिल्ड नंबर, इसके ऊपर आपको सात आठ बार क्लिक करना होगा। उसके बाद जाके दोस्तों आपके फ़ोन में जो डेवलपर ऑप्शन होता है ये इनेबल होता है, नहीं तो ये सभी फ़ोन के अंदर बंद होता है। अगर आपके पास Redmi, Mi, Xiaomi का फ़ोन है तो ऐसे में आपको MIUI version पर सात आठ बार क्लिक करना होगा, तब जाके दोस्तों ये सेटिंग ओपन हो जाएगा, यानी कि इनेबल हो जाएगा। इतना काम आपको सबसे पहले करना है। उसके बाद जैसे दोस्तों ये सेटिंग इनेबल हो जाएगा, आपके फ़ोन में सबसे नीचे या फिर एडिशनल सेटिंग के अंदर देखने को मिल जाता है डेवलपर ऑप्शन, तो इसे दोस्तों आपको ओपन कर लेना है। इसे जैसे ही आप ओपन करेंगे, जो पहले नंबर का हिडन सेटिंग है वो यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाता है स्टे अवेक, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और ये जो सेटिंग होता है दोस्तों ये चार्जिंग के लिए ही होता है। यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है, अगर आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा, screen will never sleep while charging. इसका मतलब ये है दोस्तों, जब भी आप अपने फोन को चार्ज में लगाएंगे, आपके फोन का जो स्क्रीन है ये हमेशा चालू रहेगा जब तक आप इसे बंद नहीं करेंगे। तो इससे दोस्तों आपका फोन जो है फास्ट चार्ज नहीं होता है, बहुत ही slow charge होता है। तो सिंपली आपको करना क्या है, इस सेटिंग को यहाँ से बंद कर देना है बिना सोचे समझे, ठीक है। तो ये पहले नंबर का सेटिंग आपको यहाँ पर बंद करना है। इसे बंद करने के बाद दोस्तों आप यहाँ से थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलता है रनिंग सर्विसेज, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब आपके फ़ोन के बैकग्राउंड में जितनी भी सर्विस रन हो रही हैं वो सब दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको चेक करना है कोई ऐसे थर्ड पार्टी ऐप की सर्विस तो आपके फ़ोन में नहीं रन हो रही है जो आपके फ़ोन को एकदम स्लो कर दे रहा है, slow charge होने दे रहा है। तो आपको यहाँ पर पूरा चेक करना है। अगर कोई यहाँ पर गलत सर्विस दिख रही है तो ऐसे में दोस्तों आपको सिंपली करना है क्या है, उसके ऊपर क्लिक करना है और उसे तुरंत के तुरंत दोस्तों आपको स्टॉप कर देना है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर हमने इसे जो है स्टॉप के ऊपर क्लिक कर दिया है। यहाँ पर आप देख लीजिए स्टॉप के ऊपर क्लिक करके आपको ओके कर देना है। उसके बाद वो जो सर्विस है दोस्तों यहाँ से अचानक से गायब हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर खुद देख सकते हैं। तो इतना काम आपको यहाँ पर करना है, कोई भी ऐसी सर्विस को रन नहीं होने देना है जो आपके फ़ोन को slow charge होने दे रहा है, यानी कि बोल सकते हो चार्जिंग में जो भी बाधा डाल रहा है उस सेटिंग को आपको यहाँ से बंद कर देना है। कोई भी ऐसे फालतू की सेटिंग यहाँ पर ऑन करके नहीं रखना है, इस बात का आपको ध्यान देना है, ठीक है। जैसे कि ये भी सेटिंग मुझे सही नहीं लग रहा है तो इसे भी दोस्तों यहाँ से मैं जो है बंद कर देता हूँ, हटा देता हूँ, ठीक है। तो इसी प्रकार से दोस्तों आपको यहाँ पर रनिंग सर्विसेज में चेक करना है, कोई भी गलत सर्विस है तो तुरंत उसे यहाँ पर आपको स्टॉप कर देना है, बंद कर देना है। ये दो सेटिंग करने के बाद दोस्तों आपको एकदम नीचे की तरफ चले आना है। जैसे आप यहाँ पर नीचे की तरफ आते हैं तो आपको यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट सेटिंग देखने को मिल जाता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। डोंट कीप एक्टिविटीज, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अभी जो सेटिंग है दोस्तों एक्चुअली करता क्या है, आपके फ़ोन में जब भी मतलब कि कोई भी आप एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं, कोई भी ब्राउज़र को आपने यूज़ किया है, किसी वेबसाइट पर आप गए हैं, तो जितनी भी एक्टिविटी आपने की है ना वो आपके फ़ोन में चलती रहती है। जब तक आप उसे बंद नहीं करेंगे ना तब तक वो दोस्तों चलता रहेगा। तो ऐसे में आप खुद सोचिए, आप अपने फ़ोन को चार्ज लगाएंगे, आपके फ़ोन में एक्टिविटी भी चल रही है, तो कैसे आपका फ़ोन Fast Charge होगा? नहीं होगा। तो उसके लिए दोस्तों आपको इस सेटिंग को यहाँ से ऑन करना है। इसे जैसे ही आप यहाँ से ऑन कर देंगे, ये दोस्तों आपके फ़ोन में कोई भी एक्टिविटी नहीं चलने देगा। जब तक दोस्तों आप उसे यूज़ कर रहे हैं तब तक तो ठीक है, जैसे दोस्तों आपने उसे छोड़ दिया यानी कि उससे क्लोज हो गए, तो ऐसे में तुरंत आपका फ़ोन उस एक्टिविटी को बंद कर देगा। फिर जब भी आप अपने फ़ोन को चार्ज में लगाएंगे आपका फ़ोन पूरा चार्जिंग पर फोकस करेगा और काफ़ी तेज़ी से आपका फ़ोन चार्ज होगा, ठीक है। तो ये तीसरे नंबर का सेटिंग आपको यहाँ पर कर लेना है। अब दोस्तों आपको डेवलपर सेटिंग से बाहर आ जाना है। अब मैं आपको फोर्थ नंबर का सेटिंग बताने जा रहा हूँ, जो दोस्तों आपको आपके मेन सेटिंग के अंदर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, ऐप्स वाले सेटिंग को ओपन कर लेना है। अब आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन डाउनलोड होंगे, 50-60 एप्लीकेशन सभी के फ़ोन में होते ही होते हैं, है ना। तो ऐसे में सभी एप्लीकेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। अब आपको दोस्तों यहाँ पर करना क्या है, मैं एक इंपॉर्टेंट सेटिंग बताऊंगा। वो सेटिंग दोस्तों आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन है सभी के साथ करना है, ठीक है। मैं यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन पर वो सेटिंग करके दिखा देता हूँ। कोई भी एप्लीकेशन को आप ओपन कर लीजिए इस प्रकार से। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है, यहाँ पर बैटरी के ऊपर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे तो ये दोस्तों आपके फ़ोन में अनरिस्ट्रिक्टेड पर सेट होगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसे दोस्तों आपको सेट करना है ऑप्टिमाइज पर। जैसे दोस्तों आप इसे ऑप्टिमाइज पर सेट कर देंगे, जब भी आप अपने फ़ोन को चार्ज में लगाएंगे पूरी तरह से दोस्तों आपका जो फ़ोन है ऑप्टिमाइज होगा, जितने भी एप्लीकेशन है उसे ऑप्टिमाइज कर देगा और आपका फ़ोन जो है Fast Charge हो पाएगा, समझ रहे हो। तो ये चीज़ दोस्तों आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन हैं उन सभी एप्लीकेशन के साथ करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये हो गया फोर्थ नंबर का सेटिंग। अब दोस्तों मैं आपको फिफ्थ नंबर का सेटिंग बताने जा रहा हूं, जिसे दोस्तों करते ही आपका फोन कई गुना ज्यादा जो है तेजी से चार्ज होना शुरू कर देगा। तो उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपके फोन का जो मेन बैटरी वाला सेटिंग होता है ना उसे ओपन कर लेना है।
तो यहाँ पर चलिए हम अपने फ़ोन का जो बैटरी का सेटिंग होता है इसे ओपन कर लेते हैं। अब बैटरी वाले सेटिंग में आने के बाद दोस्तों नीचे मोर बैटरी सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आप सबसे पहले देखेंगे एडेप्टिव बैटरी दिया है तो इसे आपको ऑन कर देना है। Fast charging दिया है, इसे आपको ऑन कर देना है। उसके बाद यहाँ पर प्रोटेक्ट बैटरी दिया हुआ है, इसे आपको ऑन कर देना है। यहाँ पर दोस्तों जितनी भी सेटिंग है सभी को आपको ऑन कर देना है। ये सभी को ऑन करने का मतलब ये है कि आपके फ़ोन का जो बैटरी है ये प्रोटेक्ट होगा जब भी आप अपने फ़ोन को चार्ज में लगाएंगे, जब भी आप यूज़ करेंगे। और एडेप्टिव बैटरी का मतलब ये है कि आपके फ़ोन का जो बैटरी बैकअप है वो पहले से कई गुना ज़्यादा आपको मिलने वाला है। और Fast Charging का मतलब आप समझ सकते हैं दोस्तों, आपका फ़ोन कई गुना तेज़ी से जो है चार्ज होने वाला है, समझ गए। तो ये तीन सेटिंग आपको यहाँ पर तुरंत इनेबल करना है। तो टोटल दोस्तों मैंने आपको कितने पांच सेटिंग बताए हैं। ये पांच सेटिंग अगर आप अपने फ़ोन में अप्लाई करते हैं तो जो आपका फ़ोन है दोस्तों वो कई गुना तेज़ी से चार्ज होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जैसा कि आप खुद देख लीजिए, हमने अपने फ़ोन को चार्ज में लगा दिया है और हमारा जो फ़ोन है Fast Charging होना शुरू हो गया है, ठीक है। यहाँ पर आपने खुद देख लिया दोस्तों, यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है Fast Charging, ठीक है। तो इसी प्रकार से दोस्तों आप कम से कम समय में अपने फ़ोन को फास्ट चार्ज कर सकते हैं और जो देखेगा दोस्तों वो चौंक जाएगा। तो अगर आपको यह video पसंद आया तो इस video को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, bye bye and take care.